सिवनी मालवा मध्यप्रदेश के सीरसन नेत्रत्म में टाइगर को लेकर गमासान का सरब हिस्थानी तौर पर भी देखा जा रहा है सिवनी मालवा में भी यूवा कांगरेस के विधान सबा ध्यक्ष ने भाजपा पर आरोप लगाया है कि ये मंत्रिमंडल सिवरास सिंग चुहान का नहीं बल्कि महाराज का है यूवा कॉंग्रेस के विधान सबा ध्यक्ष का कहना है कि महाराज के दबाओं में भारती जनता पार्टी ने अपने वरिष्ट विधायों को की अंदेखी की है जिसका परिणामा अगावी उप्चुनाओं में भारती जनता पार्टी को देखने को मिलेगा वहीं दूसरी ओस्तिवनी मालवा भारती जनता यूवा मोच्चा के नगराध्यक्ष ने पलटवार करते उवे कहा है कि मत्यप्रदीश की राजनिती में एक ही टाइगर है और वो है शिवराज सिंग्चुहान और जहां तक भारती जनता पार्टी की बात है तो भारती जनता कारेकरताओं की पार्टी है यह विरुदाभास कभी नहीं आ सकता अभी तक मंत्री मंडल में जिन भी विदायों को कुप इस्थान मिला है वह सभी भारती जनता पार्टी की नीती से वाकित है और जो रह गए हैं उन्हें आने वाले समय में पार्टी के द्वारा कोई पुर्ण जिम्मेदारी दी जाएगी रही बात आगामी उप्चुनाओं की तो जनता ने कॉंग्रेस का 15 महीने का कारेकाल देख लिया है जनता बहुत त्रस्त हो चुकी है अपने आपको ठगा सा महसूस कर रही है उप्चुनाओं में 24 के 24 सेट भारती जनता पार्टी के ख कि जोति राधिती संधिया जी का कि कि मीडिया के सामने कर थे कि का रीब जिनता है तो भारती जलता पार्टी में पेहले से एक टाईघर है चितरा शिबराध सिंगी ने तो आगे देखना है कि इन दोनों की टाइगरों की लड़ाई काभ होती है क्योंकि एक टाइगर जो शिंदिया जी ने ने बने है अभी इनको शिवराज सिंगी चोहान पेले ही गद्दार परिवार का रोसित कर चुके हैं तो यह जए जो मेल हुआ है यह मेल अबने नाकी किसी मानसथ़ता किसी विचाधार रहा है कुरों है जोटी जादी सिंधिया जी का मंत्री मंदल का विश्तार गुए तो यह पुरी दवाग की राज्जीती जो पहले कांग्रेस में करके थे अब गुडवाजी और दवाग की राज्जीती भारती जनता पार्टी जागे करें जी पिछले चुनाओं में 2018 के कांग्रेस द्वारा जूटे प्रचारों के कारेंड कांग्रेस की सरकार सत्ता में आ गई थी जिसके बाद कांग्रेस की सरकार के द्वारा छेत्र की जनता पे मद्द प्रदेश की जनता के ऊपर दुराचार अत्याचार प्रारम हुए हैं जिस से की जन्ता के भी तो आइमाम हो गया था तब हमारे मुक्रमंट्री या सस्वी मुक्रमंट्री सिवराज सिंह चोहान जि ने कहा था कि आप चिंता ना करें ताइगर अभी जिंदा है तो मद्द्ध्प्रदेश की राजदीटी में तो केवल एक ही ताइगर है जिसका ना इतने भी कमगा उतने सब्त कम पलेंगे उसका अंत करते हुए उन्हें मद्द प्रदेश की राजनीती में जनता की सेवा के लिए हमारे मद्द प्रदेश का टाइगर सेवा में लगे हुए है।